नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। इंदौर नगर निगम ने सोमवार सुबह बेलेश्वर मंदिर का अवैध निर्माण वाला हिस्सा तोड़ दिया। रामनवमी के मौके पर इसी मंदिर में बावड़ी की छत धंसने से 36 लोगों की मौत हुई थी। अतिक्रमण हटाने के लिए सुबह छह बजे से ही नगर निगम का अमला मंदिर पहुंचना शुरू हो गया। मंदिर के बाहर पुलिस फोर्स तैनात किया गया। प्रशासन ने ढक्कन वाला कुआं, सुखलिया और गाडरा खेड़ी में भी धार्मिक स्थलों के अतिक्रमण को हटाया है। देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत कुमार डोभाल की सुरक्षा में बड़ी लापरवाही सामने आई है। उज्जैन आए डोभाल महाकाल लोक घूम रहे थे, इस दौरान उनके ऊपर ड्रोन उड़ता रहा, जिससे हड़कंप मच गया। इसे डोभाल की सुरक्षा में बड़ी चूक माना जा रहा है। पुलिस ने ड्रोन उड़ाने वाले युवक को गिरफ्तार कर ड्रोन भी जब्त कर लिया है। आरोपी के खिलाफ केस भी दर्ज किया गया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi सोमवार को सीबीआई की स्थापना के 60 साल पूरे होने पर डायमंड जुबली प्रोग्राम में शामिल हुए। प्रधानमंत्री ने अपने 25 मिनट के संबोधन में सीबीआई के छह दशक के सफर और आगे आने वाली चुनौतियों को लेकर बात की। उन्होंने सीबीआई से कहा कि आपको कहीं पर भी रुकने की जरूरत नहीं है। पीएम ने कहा कि आपको अपने काम पर फोकस रखना है, कोई भी भ्रष्टाचारी बचना नहीं चाहिए। प्रधानमंत्री ने कार्यक्रम में पोस्टल स्टाम्प और डायमंड जुबली मार्क वाला सिक्का लॉन्च किया। इसके साथ ही शिलांग, पुणे और नागपुर में सीबीआई के ब्रांच ऑफिस की नई बिल्डिंग का उद्घाटन भी किया। अमरकंटक में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हमने गाय माता और अन्य पशुओं को अस्पताल पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस चलाने का निर्णय लिया है। अब जल्द एम्बुलेंस चलेगी। प्रदेश के हर ब्लॉक में एक एम्बुलेंस होगी। इसमें एक डॉक्टर, एक कंपाउंडर और ड्राइवर रहेगा। इसका नंबर उन्नीस सौ बासठ रहेगा। एक महीने में ये एम्बुलेंस प्रदेश में चलने लगेगी। गाड़ियां आ गई हैं, कुछ और व्यवस्थाएं कर रहे हैं। 313 ब्लॉक में 313 और कुछ नगरों में ऐसी कुल 407 एम्बुलेंस चलाई जाएंगी। सीहोर वाले पंडित प्रदीप मिश्रा के श्री शिव महापुराण कथा का आयोजन उज्जैन शहर में 4 अप्रैल से 10 अप्रैल तक किया जाएगा। रोजाना 5 से 7 लाख भक्तों के कथा में पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। कथा शुरू होने से दो दिन पहले से देश के अलग-अलग हिस्सों से भक्त उज्जैन पहुंचना शुरू हो गए हैं। आज कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा ने उज्जैन पहुंचकर महाकालेश्वर मंदिर में पूजन अर्चन किया। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं कभी राजनीति में नहीं आऊंगा और ना ही कभी चुनाव लड़ूंगा, केवल शिव भक्ति करना चाहता हूं। मध्य प्रदेश में श्योपुर जिले के कूनो नेशनल पार्क से निकला चीता फिर से रिहायशी इलाके में पहुंच गया है। सोमवार दोपहर करीब साढ़े तीन बजे चीता पार्वती बड़ौदा गांव के खेतों में नजर आया। मौके पर वन विभाग की टीम मौजूद है। वनकर्मी चीते को वापस कूनो की ओर भेजने की कोशिश में जुटे हैं। काला आईडी से चीते की लोकेशन ट्रेस कर उसके हर मूवमेंट पर नजर रखी जा रही है।
इंदौर क्राइम ब्रांच ने अवैध पिस्टल और कट्टे के साथ नानक सिंह निवासी खरगोन के सिकलीगर को पकड़ा है। आरोपी से 20 हथियार जब्त हुए हैं। क्राइम ब्रांच आरोपी नानक सिंह से पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है कि आरोपी इन हथियारों की डिलीवरी करने इंदौर आया था, लेकिन इससे पहले ही क्राइम ब्रांच ने उसे दबोच लिया। इंदौर में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने चक्का जाम कर दिया, जिससे कलेक्ट्रेट तिराहे पर करीब एक घंटे तक ट्रैफिक बाधित रहा। इस दौरान वाहन चालक परेशान होते रहे। उनकी प्रदर्शन कर रही आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के बीच बहस भी हुई। कलेक्टर इलैया राजा टी ने चक्का जाम पर नाराजगी जताई। छतरपुर में सोमवार सुबह हुए भीषण सड़क हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई और चार लोग घायल हो गए। हादसा जिले के गढ़ीम लहरा थाना क्षेत्र के उजरा गांव के पास हाईवे पर हुआ। यहां दो तेज रफ्तार गाड़ियां स्कॉर्पियो और वैगनआर के आमने सामने से टक्कर हो गई। इसमें वैगनआर सवार मां बेटी और ड्राइवर की मौत हो गई, जबकि स्कॉर्पियो में सवार तीनों लोग घायल हुए हैं। देश में एक बार फिर कोरोना संक्रमण का खतरा बढ़ रहा है। देश भर में कोरोना संक्रमण के एक्टिव मामलों की संख्या बढ़ती जा रही है। बीते 24 घंटों में मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में 35 नए मरीज सामने आए हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में बीते 24 घंटों में 22 नए मामले सामने आए हैं। मध्य प्रदेश में आज यानी सोमवार को मौसम का मिजाज गर्म रहा। कई शहरों में तापमान में हल्की बढ़ोतरी हुई, लेकिन 4 और 5 अप्रैल को फिर से बदलाव देखने को मिलेगा। भोपाल में 4 अप्रैल को हल्की बारिश की संभावना है। वहीं इंदौर, ग्वालियर, नर्मदापुरम, रीवा, चंबल, उज्जैन संभाग में बादल छाए रहेंगे। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।